जै शीक्रिष्णा आज जानकरी लेकर आए इस विशेक की उपर की साधना कब अपना फल देती है कब साधना फलिबूत होती है आप में से बहुत सारे साधक साधिकाएं बहुत सारी जानकरी साधना की जोटाते हैं साधनाएं करते भी हैं विश्वास कम होता है, फिर भी साधना करते हैं, साधना पूरी हो जाने के बाद, फिर अपना वही जिस माया में पहले से लगे हुए रहते हैं, फिर से उसी में लग जाते हैं, अब उन्हें ये चिंता साताने लगती है, कि हमने तो साधना की थी, लेकिन साधना करने के बाद सब कुछ अपने आप ठीक हो जाना चाहिए था अभी तक परिष्टितियां जो हैं वो ऐसी क्यों हैं तो इसी विश्यका समझाना चाहते हैं कि साधना करने के बाद भी कही बार हमने वीडियो में समझाया है कि साधना का प्रियोग के से किया जाता है हमने कहीं बार बताया है कि साधना के दोरान ही शक्तियां जो होती हैं वो भाव लाना शुरू कर देती हैं आपकी मन गुद्धी में या आपके जीवन में जो समस्या हैं उसे कैसे भार आना है लेकिन बहुत साधक साधिका हैं साधना के मूल भूत अनुभव उपर ध्यान ही नहीं देते बहुत सारी साधना के वीडियो उन्होंने देखे हैं पर उसके बावजूद भी उन्होंने अपने जीवन में उन नियमों को नहीं उतारा जो हमने समझाए जो हमने एक साधक के गुण होते हैं एक साधक को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए उस सारी बाते हम समझाते हैं लेकिन लोग उनको अपने जीवन में नहीं उतारते हैं ध्यान रखें कि जब आप साधना करते हैं जैसे आर्थिक अपकी इस्तितिय ठीक नहीं है माता लक्ष्मी की साधना करते हो या अपसरा साधना करते हो तो ध्यान रखें कि आपको साधना के दौरानी मन में भाव आना शुरू हो जाएंगे देवी शक्ति आपको भाव लाना शुरू कर देती है भाव उस विश्या में आते हैं जो चिलता आपके मन में चल रही होती है भई मैं इस समस्या से बाहर कैसे आउं या अपने आर्थिक वरस्ता कैसे सुधार हूं या मैं आगे क्या करूं मेरे मन में ये विचार है जब आप साधना कर रहे होते हैं उस दौरान जैसे 21 दिन के साधना है तो साधना के दौरान ही जब आप रात को सोते हैं तो सपन में आपको करना चाहिए वो चीजें दिखाई देखती हैं जो आपको करना चाहिए अगर आपको नौकरी करना चाहिए तो आप नौकरी करते हो खुद को देखते हैं अगर आपको किसी वस्तु का व्यापार करते हो देखते हैं अगर आप किसी समस्या से बाहर आना चाहते हैं तो उसका भाव आपको जाब करते करते, ध्यान करते करते साधना के दिनों में आने लगते हैं कि मुझे इस समस्या से बाहर क्यासे आना है तो जो भी साधक साधी का है, किसी मनों कामने के लिए साधना करते हो सिद्धी मिलना, सिद्धी के दर्शन होना, दिविदेश्टी, यह सब तो आगे की बाते हैं पर मूल हो यह है, कि आपके समस्याओं से आपको बाहर निकालने के लिए शक्तियां पहले ही आपको दिमाग में बुद्धी में आपके मन में भावलाना शुरू कर देती है कि आपको यह करना चाहिए, जिस पर बहुत सारे सादक ध्यान नहीं देते हैं और फिर परिशान रहते हैं कि हमारी समस्याओं दूर नहीं हो पा रही है हमने ऐसे सादक देके हैं, जो चार-पास साल से भी हमसे जुड़े हुए हैं पर उन्होंने अपने जीवन में आज तक सादना के जो हम नियम बताते हैं जो दिम्चरिया बताते हैं, जिस प्रकार के योजना बनाना हम सिखाते हैं कैसी योजना बनाओ काई वीडियो में हमने समझाया लेकिन उना हास तक उन चीज़ों को नहीं अपनाया करके नहीं देखा इसलिए साधना का उनको पूरा लाब नहीं मिल रहा है तो अगर आप अपने जीवन में साधना का पूरा लाब लेना चाहते हैं कि आपको जादा से साधना का बेनिफिट हो जीसे अपने माता लक्स्मी योग नहीं साधना की और माता आपकी साहता करें अपसरा साधना की उसाहता करें तो वह जाब के समय ध्यान के समय आपके मन में भाव ना लाकर और आपको संक्यत देना शूरूप कर देती है तो सिफ और सिफ आप साधन के बाद भी अब योजना बनाईए अब ध्यान लगाईए जाब करें 21 दिन के साधना के बीच में ही आपके सभी प्रस्टों के जवाब पहले ही सिद्धियां आपको दे देती हैं भावला के मन में और उसके बाद जाकर सिद्धियां जब आ जाती है तो आपकी साहता करती है जो भी आप योजना बनाते हो जो भी आप काम शुरू करते हो उसमें वही सिद्धियां फिर आपकी साहता करती है और आगे जाकर आपको विजह दिलाती है इसलिए कोई भी साधक अगर साधना करता है तो भगवान योजना बनाना चाहिए सारे भाव आपके मन में आएंगे तो आशा है कि साधना जो साधक साधिकाएं कर रहे हैं वो ये मूर भूत अनुभावों पर ध्यान देंगे अपने साधना के दिनों में और अपनी समस्याओं से बाहर आएंगे अभी तक के लिए इतना ही जैशी किष्णा